हरियाणा आजकल राजनीति का केंद्र हो गया है। वजह आप बेहतर तरीके से जानते हैं। हरियाणा की तरह महाराष्ट्र में भी कांग्रेस से बात नहीं बनी तो इसका असर उत्तर प्रदेश की सियासत में दोनों दलों की दोस्ती पर भी पड़ सकता है। भारत एट नाइन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। हरियाणा आजकल राजनीति का केंद्र हो गया है। वजह आप बेहतर तरीके से जानते हैं। बीते कुछ समय से हरियाणा सुर्खियों में रहा है। वजह है राजनीति, रणनीति, बदलाव, पहलवान और चुनाव। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है वैसे वैसे राजनीतिक उठापटक भी बढ़ रही है। सबसे पहले बात करते हैं बीजेपी की। बीजेपी ने जब से उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की है तब से बीजेपी में बवाल मचा हुआ है। भाजपा ने इस बार हरियाणा चुनाव में अपनों से ज्यादा भरोसा बाहरी उम्मीदवारों पर जताया। नतीजा ये हुआ है कि पार्टी के पुराने वफादारों ने ही पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। मामला यहां तक पहुंच गया कि सी एम नायब सैनी पार्टी के नेताओं को मनाने में लगे हुए हैं। पार्टी के बड़े नेता कांग्रेस में जा रहे हैं तो कुछ नेता जैसे रणजीत सिंह चौटाला, सावित्री जिंदल तो निर्दलीय ही मैदान में उतरने की तैयारी कर ली है। लेकिन मजे की बात तो ये है कि शीर्ष नेतृत्व ने अभी तक इस प्रकरण में चुप्पी साध रखी है। जहां हरियाणा में लोकसभा चुनाव के परिणाम से कांग्रेस में नई ऊर्जा का संचार हुआ है। हरियाणा में दस लोकसभा सीटों में से कांग्रेस और बीजेपी को पांच पांच सीटें मिली थी, जिसमें बयालीस सीटों पर कांग्रेस तो चौवालीस सीटों पर भाजपा को बढ़त मिली थी। अब ऐसे में कांग्रेस भी हरियाणा चुनाव में टिकट बंटवारे को लेकर एक एक कदम फूंक फूंक कर उठा रही है। वहीं इंडिया गठबंधन के साथियों के साथ टिकट बंटवारे को लेकर अभी तक कुछ भी फाइनल नहीं हो पाया है। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस हरियाणा में आप और सपा को ज्यादा सीटें देने के लिए तैयार नहीं है। आप और सपा को मिलाकर सात सीटों के ऊपर देने के लिए तैयार नहीं है। वहीं कुछ विशेष सूत्रों से पता चला है कि आम आदमी पार्टी ने इंडिया गठबंधन से अलग हटकर चुनाव लड़ने का प्लान बना लिया है। वहीं समाजवादी पार्टी ने हरियाणा चुनाव से अपने कदम वापस ले लिए हैं। उन्होंने हरियाणा चुनाव में कांग्रेस को समर्थन देने का ऐलान किया। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने शुक्रवार को कहा है कि बात दो चार सीटों पर प्रत्याशी उतारने की नहीं है, बात जनता के दुख दर्द को समझते हुए उनको बीजेपी की सियासत से मुक्ति दिलाने की है। इसके लिए सपा हर त्याग के लिए तैयार है और बीजेपी को हराने के लिए हरियाणा चुनाव में इंडिया गठबंधन का साथ देंगे। अब ऐसे में सवाल उठता है कि अखिलेश ने हरियाणा में बड़ा दिल दिखा दिया, क्या कांग्रेस यूपी में अपना दिल बड़ा कर पाएगी? लोकसभा चुनाव में सैंतीस सीटें जीतने के बाद से अखिलेश यादव राष्ट्रीय फलक पर सपा को पहचान दिलाने की रणनीति पर काम कर रहे हैं। इसके लिए वो हरियाणा विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे। हरियाणा की सपा प्रदेश इकाई ने सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ने का प्लान बनाया था। सपा के प्रदेश अध्यक्ष सुरेंद्र भाटी ने अखिलेश यादव को सत्रह सीटों का ब्यौरा भी भेजा था। जुलाना, सोहना, बवाल, बेरी, चरखी दादरी और बल्लभगढ़ जैसी सीट पर सपा की नजर थी।
सपा प्रमुख अखिलेश यादव की कोशिश हरियाणा में कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ने की है। इसके लिए कांग्रेस शीर्ष नेतृत्व के साथ सीटों को लेकर उनकी बातचीत भी चल रही थी। हालांकि कांग्रेस एक सीट से ज्यादा सपा को देने के पक्ष में नहीं थी। अब ऐसे में अखिलेश ने हरियाणा चुनाव लड़ने से पीछे हट गए हैं। ट्वीट करके कहा कि बात सीट की नहीं बल्कि बीजेपी को हराने की है। हम मानते हैं कि हमारे यहाँ इंडिया गठबंधन के किसी भी घटक दल के लिए यह समय अपनी राजनीतिक संभावना तलाशने का नहीं है, बल्कि त्याग और बलिदान देने का है। हरियाणा के हित में सपा बड़े दिल से हर त्याग के लिए तैयार है। बीजेपी को हराने में इंडिया गठबंधन के साथ अपने संगठन और समर्थकों की शक्ति को जोड़ देंगे। अखिलेश ने हरियाणा चुनाव से अपने कदम पीछे खींचकर कांग्रेस को चुनाव लड़ने के लिए पूरा मैदान दे दिया। मध्य प्रदेश के दो हज़ार तेईस चुनाव में कांग्रेस के साथ सीट शेयरिंग पर बात न बनने के बाद सपा ने इकहत्तर सीटों पर उम्मीदवार उतारे थे। अब हरियाणा में समझौते से पहले ही सपा विधानसभा चुनाव लड़ने में सिर्फ पीछे ही नहीं हटी, बल्कि कांग्रेस को पूरा समर्थन करने का भरोसा भी दिया है। सपा प्रमुख ने हरियाणा में जिस तरह त्याग दिखाया, क्या कांग्रेस यूपी में बड़ा दिल दिखा पाएगी और महाराष्ट्र में सम्मानजनक सीट देगी? उत्तर प्रदेश की दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। यूपी कांग्रेस के अध्यक्ष अजय राय ने कहा है कि कांग्रेस उपचुनाव में दस में से पांच सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इसे लेकर जब अखिलेश यादव से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि पचास पचास तो बिस्किट आता है, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी। सपा की कांग्रेस अपनी और सपा की कोशिश अपनी पांच विधानसभा सीटों पर जीत को बरकरार रखने के साथ एन डी ए पाले वाली पांच विधानसभा सीटों पर कब्जा जमाने की। अब ऐसे में अखिलेश कांग्रेस को उपचुनाव में एक से दो सीट ही देने के मूड में है। दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में छह सीट जीतने के बाद से कांग्रेस के हौसले बुलंद हैं। इसके चलते ही कांग्रेस को यूपी की सियासत में दोबारा से खड़े होने की उम्मीद दिखने लगी है। उसके लिए वो दो हज़ार सत्ताईस की विधानसभा चुनाव में अपने लिए बड़ा अवसर तलाश रही है। राहुल गांधी लगातार यूपी के दौरे कर रहे हैं। ऐसे में कांग्रेस उपचुनाव में पांच सीटों पर दावा कर रही है। दो हज़ार चौबीस में सत्रह लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने वाली कांग्रेस ने दो हज़ार सत्ताईस विधानसभा चुनाव में सौ से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ने का मंसूबा बना रखा है। हालांकि हरियाणा में जिस तरह से कांग्रेस मजबूत है, उसी तरह यूपी में सपा की स्थिति है। हरियाणा में सपा कमजोर है तो यूपी में कांग्रेस की स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं है। अखिलेश यादव ने हरियाणा में कांग्रेस के साथ सीट की बार्गेनिंग करने के बजाय बीजेपी को हराने के लिए हर त्याग परित्याग देने की बात कही है। क्या उसी तरह से यूपी उपचुनाव में भी कांग्रेस बड़ा दिल दिखा पाएगी? कांग्रेस पांच सीटों पर उपचुनाव लड़ने की जिद छोड़ेगी, क्योंकि उपचुनाव को दो हज़ार सत्ताईस की विधानसभा का लिटमस टेस्ट माना जा रहा है। लोकसभा चुनाव में बदली रणनीति के तहत उतरी सपा ने बीजेपी को करारी मात दी थी। अखिलेश यादव और विधानसभा उपचुनाव में सपा के मोमेंटम को बरकरार रखने की कोशिश में है। इसके जरिए विधानसभा चुनाव दो हज़ार सत्ताईस की रूपरेखा तय करने की कोशिश करते दिख रहे हैं, लेकिन कांग्रेस ने पांच सीटों की डिमांड करके चिंता बढ़ा दी है। ऐसे में अखिलेश यादव ने हरियाणा चुनाव में इंडिया गठबंधन को समर्थन करके कांग्रेस पर यूपी उपचुनाव और महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए दबाव बना दिया है। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में सपा करीब दस सीटों पर अपना दावा ठोक सकती है। अखिलेश यादव ने अपने वरिष्ठ नेता माता प्रसाद पांडे, विधायक लकी यादव, तूफानी सरोज और इंद्रजीत सरोज को महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए प्रभारी नियुक्त कर रखा है। महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष अबू आसिम आजमी एक बड़ा चेहरा है। अबू आजिम पिछले दिनों सपा के सभी सांसदों का मुंबई में स्वागत समारोह पर मोमेंटम बनाने का काम कर चुके हैं। पार्टी के अभी वहां दो विधायक हैं। सपा ने महाराष्ट्र में मुस्लिम बाहुल्य उत्तर भारतीय मतदाताओं वाली सीटों पर चुनाव लड़ने का प्लान बनाया, जिसके लिए पार्टी ने उम्मीदवारों के नाम की भी लिस्ट लगभग तय कर ली है। मुंबई और उससे सटे ठाणे जिले की सीटों पर पार्टी की नजर है। मुंबई की मानखुर्द शिवाजी नगर, भायखला, वारसोवा और उससे सटे ठाणे की भिवंडी ईस्ट और भिवंडी वेस्ट के अलावा महाराष्ट्र की धूलिया, औरंगाबाद जैसी मुस्लिम बाहुल्य सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारने की तैयारी की है। मानखुर्द शिवाजी नगर सीट से सपा के अबू आजमी और भिवंडी ईस्ट से रईस शेख पार्टी के मौजूदा विधायक है। इस बार सपा महाराष्ट्र में अपने विधायकों की संख्या में इजाफा करना चाहती है। हरियाणा में त्याग के बदले सपा यू पी उपचुनाव और महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में सम्मानजनक सीटें चाहती है। हरियाणा में चुनाव प्रदर्शन और जमीन के आधार पर जिस तरह राज्य में सपा को सीटें नहीं मिली हैं, उसी तरह यू पी उपचुनाव में कांग्रेस के लिए दबाव बना दिया है। कांग्रेस यहां पांच सीटों पर दावा कर रही है, लेकिन एक से ज्यादा सीट उसको मिलनी मुश्किल होगी। हरियाणा की तरह महाराष्ट्र में भी कांग्रेस से बात नहीं बनी तो इसका असर उत्तर प्रदेश की सियासत में दोनों दलों की दोस्ती पर भी पड़ सकता है। अब क्या असर पड़ेगा इसका इंतजार। फिलहाल के लिए इतना ही। कल फिर लौटेंगे भारत एट नाइन में किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। धन्यवाद।